क्या था भारत का chandrayaan one मिशन? चौदह नवंबर दो हज़ार आठ को क्या हुआ था? भारत ने फहराया था उस दिन चांद पर झंडा। चौदह नवंबर दो हज़ार आठ की उमस भरी दोपहर देश में एक और भारतीय क्रिकेटर युवराज सिंह की वजह से खुशी का माहौल था। दरअसल राजकोट में इंग्लैंड के गेंदबाजों को ध्वस्त करते हुए युवी पिच पर रनों की बौछार कर रहे थे और ठीक उसी वक्त राजकोट से सोलह सौ किलोमीटर दूर बेंगलुरु में माहौल तनावपूर्ण था। देश भर में युवी के जयकारे लग रहे थे। भारतीय प्रशंसकों को इसकी जानकारी ही नहीं थी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो एक बड़ा धमाका करने वाला है। अंतरिक्ष एजेंसी जानबूझकर चंद्रमा पर एक स्पेसक्राफ्ट गिराने जा रही थी। भारत ने बाईस अक्टूबर दो हज़ार आठ को चंद्रयान मिशन लॉन्च कर दुनिया को बता दिया था कि पृथ्वी की कक्षा के बाहर किसी अन्य खगोलीय पिंड पर वो भी मिशन भेज सकता है। उस समय तक केवल चार अन्य देश अमेरिका, रूस, यूरोप और जापान ही चंद्रमा पर मिशन भेजने में कामयाब हो सके थे। ऐसा करने वाला भारत पांचवा देश था। चंद्रयान एक टेक्नोलॉजी प्रदर्शन करने वाला मिशन था। इसने चंद्रमा की सतह पर पानी खोजा और इतिहास की किताबों में अपना नाम दर्ज करा लिया। मगर इस मिशन से भारत को और भी कई लाभ हुए थे। अंतरिक्ष यान के अंदर बत्तीस किलोग्राम का एक प्रोब था जिसका एकमात्र उद्देश्य दुर्घटनाग्रस्त करना था। इसरो ने इसे मून इंपैक्ट प्रोब कहा था। अब आपका यह सवाल हो सकता है कि इस प्रोब में था क्या, तो चलिए जानते हैं। देखिए, चंद्रमा की सतह की ओर बढ़ते हुए जूते के डब्बे के आकार का प्रोब धातु का सिर्फ एक टुकड़ा नहीं था, बल्कि इसके अंदर तीन उपकरणों को ले जाने के लिए एक जटिल रूप से डिजाइन की गई मशीन भी थी। एक वीडियो इमेजिंग सिस्टम था, एक रडार अल्टीमीटर और एक मास स्पेक्ट्रोमीटर, ताकि इसरो को पता चल सके कि वो क्या खोजने वाले हैं। इस वीडियो में इमेजिंग सिस्टम की तस्वीरें लेने और उन्हें बेंगलुरु वापस भेजने के लिए डिजाइन किया गया था। रडार अल्टीमीटर को चंद्र सतह के करीब पहुंचने पर इसकी घटती हुई रफ्तार को ट्रैक करने के लिए लगाया गया था और दूसरी ओर मास स्पेक्ट्रोमीटर को चंद्रमा के अत्यधिक विरल वातावरण का विश्लेषण करने के उद्देश्य से लगाया गया था। जैसे ही चंद्रमा की सतह पास आने लगी, अंदर पैक किए गए उपकरणों ने ऑर्बिटर के ऊपरी हिस्से में डेटा भेजना शुरू कर दिया। इसे बाद में गहन विश्लेषण के लिए इसकी रीड आउट मेमोरी में रिकॉर्ड किया गया।
आइए अब जानते हैं ये चांद पर क्यों गिराया। सत्रह नवंबर दो हज़ार आठ की रात को लगभग आठ बज के छह मिनट पर इसरो के मिशन नियंत्रण में बैठे इंजीनियरों ने मून इम्पैक्ट प्रोब को नष्ट करने की कमांड दी। चांद की खामोश दुनिया धमाके को महसूस करने वाली थी। चंद्रमा की सतह से सौ किलोमीटर की ऊंचाई से मून इम्पैक्ट प्रोब ने अपनी अंतिम यात्रा शुरू की। सत्रह नवंबर की रात में इसरो ने मून इम्पैक्ट प्रोब को नष्ट करने का कमांड दिया था। जिस समय कमांड दिया था उस वक्त ये प्रोब चांद की सतह से सौ किलोमीटर की ऊंचाई पर चक्कर लगा रहा था और धीरे धीरे प्रोब चांद की कक्षा से निकलकर सतह पर पहुंचने की शुरुआत कर चुका था। प्रोब की रफ्तार को धीमा करने का काम इसरो के इंजीनियर सावधानी के साथ कर रहे थे। इस प्रोब के अंदर वीडियो इमेजिंग सिस्टम, एक रडार अल्टीमीटर और मास स्पेक्ट्रोमीटर थे, जिसके जरिए चांद की सतह के बारे में जानकारी हासिल की जानी थी। चांद के करीब पहुंचाए गए प्रोब ने अपना काम करना शुरू कर दिया था। हालांकि सतह के बेहद करीब मुसीबतों का सामना करना पड़ा था उसे और कठिन लैंडिंग भी हुई। जैसे ही प्रोब चंद्रयान ऑर्बिटर से दूर जाने लगा, इसके onboard spin up rocket active हो गए और चंद्रमा की ओर जाने वाले मिशन का मार्गदर्शन करने लगे। ये इंजन इसे तेज करने के लिए नहीं बल्कि इसे धीमा करने के लिए था। चंद्रयान से निकलने के लगभग पच्चीस मिनट बाद मून इम्पैक्ट प्रोब को मुसीबत का सामना करना पड़ा। चंद्रमा की सतह पर चंद्रयान की एक कठिन लैंडिंग हुई और इसरो ने एक ऐसे अंतरिक्ष यान को दूसरी दुनिया में दुर्घटनाग्रस्त करके इतिहास रच दिया जो प्राचीन काल से मानव प्रजाति के लिए एक पहेली बनी हुई है। अब सवाल यह है कि लेकिन भारत को इससे हासिल क्या हुआ? देखिए, जानकारी के मुताबिक चंद्रयान एक से भेजा गया इन तीन उपकरणों के डेटा ने साल दो हज़ार उन्नीस में चंद्रयान दो और अब चंद्रयान तीन मिशन की नींव रखी। अब तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को भारत चंद्रमा पर ऐतिहासिक सॉफ्ट लैंडिंग करने जा रहा है। दरअसल इम्पैक्ट प्रोब से मिली जानकारी ने चंद्रमा की दुनिया के रहस्य को ऐसे उजागर किया जैसे पहले कभी नहीं हुआ था। आखिरकार ये लगभग पच्चीस मिनट की लंबी डुबकी लगाने के बाद चंद्रमा की सतह पर पानी की मौजूदगी का पता लगाने वाली पहली डिवाइस बन गई थी। बाद में नासा के मून मिनरलोलॉजी मैपर ने भी इसकी पुष्टि की थी और इससे दुनिया को ये पता चला कि चांद वैसा नहीं है जैसी दुनिया ने कल्पना की थी, जिस बात ने इसरो को और भी अधिक गौरवान्वित किया। ये घनाकार आकार के प्रोब पर बना तिरंगा था, यानी कि चौदह नवंबर दो हज़ार आठ की रात को जैसे ही इसरो ने चंद्रमा की सतह पर यान को क्रैश कराया, तब तिरंगा हमेशा हमेशा के लिए चंद्रमा पर स्थापित हो गया।
तो साथियों, आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपने चंद्रयान तीन की चांद पर उतरने की सफलता का जश्न कैसे मनाया, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। चंद्रयान तीन पर लगातार आगे भी अपडेट्स आते रहेंगे, इसीलिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। जल्द मिलेंगे ऐसे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ और आपको कुछ अच्छा सिखाएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।